हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है arcvila Interiors में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि kitchen Top को किस तरह से फिक्स करना चाहिए एंड फिक्स करते टाइम कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को फिर स्टार्ट करें। सो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये हमारा जो है एक modular kitchen है जिसपे काम चल रहा है एंड ये किस टाइप का modular kitchen है, ये स्ट्रेट टाइप modular kitchen है। ओके, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सिंगल स्लैब यहाँ पे प्रिपेयर हो रहा है। ऑलराइट, ये आप देख सकते हैं ये है टॉप जो कि यहाँ पे फिक्स होगा। अभी ये फिक्स नहीं है, अभी इस पे काम चल रहा है। सो, जो सबसे पहली चीज ध्यान में रखनी है वो ये है कि जब भी आपका बॉटम सेक्शन बने वहां पे जो 18 mm का प्लाई होता है, ऑलराइट, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं दो प्लाई है, एक यहाँ पे 18 mm का प्लाई है और एक इसके ऊपर है। सो, जब भी इस पे kitchen Top फिक्स करना हो तो उससे पहले आप ये जरूर ध्यान दें कि जो भी कारपेंटर काम कर रहा है, ऑलराइट, या अगर आप कारपेंटर हैं तो यहाँ पे दो 18 mm का प्लाई होना चाहिए, ये कंपलसरी है। क्यों? इसका रीजन है, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं kitchen Top है, ओके, सो ये हमारा क्वार्ट्ज है, ओके, ये नॉर्मल पत्थर नहीं है, जो ग्रेनाइट है ये ग्रेनाइट नहीं है, तो ये क्वार्ट्ज है। क्वार्ट्ज थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है एंड इसको हैंडल करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है during the time of fitting and cutting both. So जैसे आप यहाँ देख सकते हैं इसकी थिकनेस जो है वो भी लमसम 18 mm होती है, 16 mm से 18 mm के बीच वेरी करता है। सो, ये देखिए, अगर ये हम डबल प्लाई नहीं लगाएंगे सो ये जो है इस पे आ जाएगा, जो बॉटम वाला प्लाई है उस पे फिक्स हो जाएगा। एंड अगर इस पे फिक्स हो गया तो जो अपना ये बॉटम में शटर लगेगा प्लाई, वो उसकी हाइट हमें कम करनी पड़ेगी। सो पहली प्रॉब्लम वहां पे क्रिएट हो जाएगी। नाउ दूसरा रीजन क्या है यहाँ पे डबल प्लाई रखने का, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं 18 mm का ये हमारा स्टोन है, ओके, मीन्स क्वार्ट्ज है, एंड यहाँ पे जो बॉटम सेक्शन है यहाँ पे भी आप देख सकते हैं 18 mm का यहाँ पे भी लगा हुआ है। सो ये दूसरा रीजन ये भी है कि जो यहाँ पे ये लटक दिया गया है, जो बॉर्डर दिया गया है मोल्डिंग के लिए, ओके, सो वहां पे भी हमें 18 mm के लिए यहाँ पे एक्स्ट्रा हाइट चाहिए होगा। नेक्स्ट चीज, थोड़ा पास आइए, अगर आप ये टॉप देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे जैसे बॉटम का प्लाई है वो पूरा कंप्लीट लगा हुआ है, लेकिन अगर टॉप में देखेंगे तो टॉप में कोई कंप्लीट प्लाई नहीं है। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे प्लाई के पीसेस लगे हुए हैं डिफरेंट डिफरेंट थिकनेस के। बेसिकली ये वेस्ट है, ये वेस्ट मटेरियल है। हम चाहते तो यहाँ पे भी हम डबल प्लाई को फिक्स करवा सकते थे, ओके, जो हमारा कारपेंटर था हम उससे बोलते कि यहाँ पे आप डबल प्लाई कर दो। उससे होता क्या, हमारा एक फ्रेश प्लाई मतलब वेस्ट हो जाता, एक्स्ट्रा मटेरियल चला जाता।
जो भी कटिंग इसका बचा हुआ था बॉटम एंड टॉप का, उसी कटिंग का जो रिमेनिंग पार्ट्स थे उसको यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। एंड फिक्स करते टाइम एक चीज का ध्यान रखिएगा कि जो ये गैपिंग है ये ज्यादा ना हो। अगर ज्यादा गैपिंग होगा एंड जब ये टॉप को रखा जाएगा तो होगा क्या ना कि साउंड यहाँ पे अंदर क्या होगा, खोखला हो जाएगा एंड उससे क्या होगा कि अगर इस पे कभी भी हैमरिंग हुई, ओके, तो मे बी ये क्रैक हो जाए। सो बेटर ये है कि जब भी इसको फिक्स करें उस टाइम ये ध्यान रखें कि प्लाई पास में लगे हों, मीन्स जो टुकड़े हैं, ये पीसेस हैं, ये पास में लगे हैं एंड गैपिंग इनकी बहुत कम है। एंड अक्रॉस द प्लेटफॉर्म जो पूरा टॉप बना है, ऐसा नहीं कि सिर्फ इस सेक्शन में, यहाँ मैं सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ, ये जो ये, ये रखा हुआ है टॉप, ये पूरे में जो है इसको रख बनाया गया है, ओके, फिक्स किया गया है। सो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड इसमें हमेशा आप जो पीसेस, रिमेनिंग पीसेस होते हैं उसको आप यूज़ करिए, वो ज़्यादा बेटर होगा। एंड एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा कि जब भी इस पर कील लगाया जाए, ओके, तो बहुत ज़्यादा उसकी ज़्यादा बड़ी कीलें ना लगाई जाएं, नहीं तो जो बॉटम है यहाँ का, यहाँ पे क्या होगा, कील आर पार हो जाएगी। हमेशा पौना इंच या एक इंच का कील का यूज करें, थ्री बाई फोर इंचेस और वन इंचेस, ऑलराइट, क्योंकि इसकी जो थिकनेस है ये लमसम डेढ़ इंच हो जाती है अगर एटीन एम एम की अगर दो प्लाई यूज हुई है तो। अब बात करते हैं इसके एजेस की। अगर आप ये एज देखेंगे तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा डिफरेंट लुक देखने को मिलेगा। जब भी kitchen Top बनाया जाता है तो उसमें या तो फुल मोल्डिंग होती है या हाफ मोल्डिंग होती है या चैम्फरिंग होती है या ब्रास पट्टी यूज किया जाता है या डबल मोल्ड पट्टी लगाई जाती है लेकिन उसमें ब्रास पट्टी का यूज नहीं होता है, और ये जो बॉटम पे जो लटक दिया गया है इसको भी यूज नहीं किया जाता है, डायरेक्ट इसको अप्लाई कर दिया जाता है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ ब्रास पट्टी का यूज किया गया है। ब्रास पट्टी जनरली स्टेयरकेस में यूज किया जाता है, इवन kitchen में या टेबल टॉप वॉश बेसिन हो गया उसमें भी यूज किया जाता है, बट ये कॉस्टली पड़ता है। अगर यही बिना ब्रास पट्टी की यूज करते तो इसकी जो फिक्स चार्ज होता है, फिक्सिंग जो चार्ज होता है वो भी कम पड़ता है। ऑलराइट, एंड दूसरी चीज यहाँ पे डबल मोल्डिंग है, सो उसका भी चार्ज लगता है। सो इस वजह से इसमें काम ज़्यादा होने की वजह से इसका चार्ज बढ़ जाता है। आपने ये ब्रास पट्टी बहुत ही कम देखा होगा मॉडुलर किचन्स में। ओके, सो यहाँ पे ब्रास पट्टी का यूज किया जा रहा है as per the owner choice. यहाँ पे आप देखेंगे जो ये एज है, यहाँ पे चैम्फरिंग होगा, यहाँ पे मोल्ड नहीं होगा। मोल्ड एंड चैम्फरिंग में डिफरेंस ये है कि जब मोल्ड बनाया जाता है तो वहां पे जो ये एज है ना, इसमें राउंड होता है। ओके, जैसे आप इमेज में देख सकते हैं, यहाँ पे कर्व होगा, ये ये पूरा राउंड होगा। चैम्फरिंग में राउंड नहीं होता है, टेपर होता है, मीन्स इसमें 45 डिग्री का टेपरिंग किया जाएगा। ओके, सिर्फ इसको ऐसे स्लांट सरफेस बनाया जाएगा, कर्व की जगह स्लांट रहेगा, यहाँ पे भी एंड बॉटम पे भी। इसका जो कंप्लीट लुक है वो फाइनल होने के बाद मैं अपलोड करूंगा शॉर्ट में, आप देख लीजिएगा कि चैम्फरिंग किस तरह से दिखता है। इसका जो ब्रास पट्टी लगाने का प्रोसेस है वो सेम है जैसे स्टेयर केस में लगाया जाता है, कोई डिफरेंस नहीं है। उसमें भी एरालाइट यूज किया गया है, एरालाइट से इसको चिपकाया गया है एंड इसको फिर उसके बाद पॉलिश करके चैम्फरिंग करके एजेस को देन इसको फिक्स किया जाएगा। यहाँ पे आप एक चीज और ध्यान रखिएगा कि जब भी kitchen top को फिक्स किया जाता है तो वहां पे ना कोई सीमेंट का यूज किया जाता है, ना ही किसी एडेसिव पाउडर का यूज किया जाता है। ओके, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एरालाइट का यूज किया जाता है। एरालाइट का पेस्ट बनाएंगे एंड यहाँ पे जगह जगह यहाँ पे रख के उसके बाद इसको फिक्स कर दिया जाता है। नाउ चलिए बात करते हैं सिंक सेक्शन का। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सिंक है, इसमें भी बहुत प्रॉब्लम होती है जब kitchen top को फिक्स करते हैं। कहाँ भी प्रॉब्लम आती है आपको हटा के बताते हैं। जैसे आप देखिए ये है, यहाँ पे आप कटिंग ये देख सकते हैं, ये जो कटिंग है यहाँ पे पहले ही जो सिंक का साइज है उस साइज का जो प्लाई था वहां पे पहले से ही हमने कट करवा दिया है। ऑलराइट, ये आप देख सकते हैं, मैं और हटा के आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं यहाँ पे ये कटिंग जो आ रहा है ना, सो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे जो प्लाई था उस पर पहले ही कारपेंटर ने कटिंग करके प्लाई को निकाल दिया गया है। कई केसेस में होता क्या है, प्लाई को कट करके नहीं निकाला जाता है एंड जब kitchen top को लगाया जाता है उस टाइम को इसको कट किया जाता है, देन वहां पे भी एक्यूरेसी नहीं आती है एंड प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाता है। मींस जो फिनिशिंग आनी चाहिए वो फिनिशिंग नहीं आती है। सो, यहाँ पे आप जैसे मैंने आपको दिखाया कि, कि प्लाई को पहले कट कर दिया गया है। नाउ अब जो भी प्लाई कट किया गया है उसी को नीचे से मीन्स के बॉटम साइड से मार्किंग होगा एंड मार्किंग करने के बाद सिंक को फिक्स कर दिया जाएगा। एंड दूसरी बात कि जब भी सिंक सेक्शन की कटिंग हो, हमेशा जो टाइल वाले हैं वो ध्यान दें कि कम, खासकर जो ये क्वार्ट्ज है, क्वार्ट्ज के केस में बहुत ही अच्छे तरीके से इसको कटिंग करना है, हैंडल करना है। एक भी अगर मिस्टेक हुई, पूरी की पूरी जो स्लैब है ये क्रैक कर जाएगी। ना एक चीज और, जैसे आप देख सकते हैं जब इसको फिक्स किया जाएगा, ये फिक्स तो मान लीजिए फिक्स हो गया, ओके, और यहाँ पे टाइल लग गया। सो टाइल और ये जो हमारा kitchen top है इसके बीच में काफी टाइम बाद क्या होता है कि गैपिंग आ जाता है because of shrinkage. Okay, shrinkage की वजह से, वजह से ये इशू आता है। एंड ये यही नहीं, बहुत अगर आप ग्रेनाइट भी लगवाएंगे तो वहां पे भी ये इशू देखने को मिलेगा। सो, उस केस में करना क्या है, जब भी आप kitchen top को फिक्स करवाएं उसी टाइम एरालाइट से, जो जिस एरालाइट से इसकी फिक्सिंग होगी उसी एरालाइट से यहाँ पे जो हमारा टाइल, अभी यहाँ टाइल लगा नहीं, यहाँ पे टाइल लगेगा दो फीट, जैसे आप ये गैपिंग देख सकते हैं, तो उस टाइल और इसके बीच में जो ज्वाइंट होगा वहां पे एरालाइट से पूरा ए टू जेड, जैसे ये स्ट्रेट kitchen है तो इस एल शेप में इसको पूरा फिल करना है यहाँ तक।
उससे एडवांटेज क्या है, एक तो स्ट्रेंथ बहुत अच्छी आएगी एंड दूसरी चीज़ कि जो कभी पानी अगर यहाँ पे गिरता है तो पानी यहाँ कभी पास नहीं होगा। ओके, ये सील प्रूफ हो जाता है। सो आई थिंक मैंने काफ़ी चीज़ें कवर अप कर लिया है एंड मे बी आप लोग के माइंड में एक डाउट होगा कि अभी टाइल नहीं लगा है एंड टॉप का सेक्शन जो टॉप यूनिट था वो फिट हो गया है। उसका रीज़न भी ये है कि यहाँ स्पेस कम होने की वजह से इसको फिक्स किया गया है एंड ऐसा नहीं कि यहाँ पे कोई भी डायमेंशन मीन्स पर्टिकुलर हाइट पे इसको फिक्स कर दिया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे प्रॉपर इसका डिस्टेंस निकाला गया है, हाइट कि कितना थिकनेस का ये है एंड अगर इसको हम मेजर करते हैं तो यहाँ पे टू फीट का पूरा प्रॉपर हाइट मिल रहा है। ओके, जिससे हमारा जो टाइल है उसको लगाने में कोई दिक्कत नहीं होगा एंड कोई गैपिंग भी यहाँ पे नहीं आएगी। Okay, so final view again, जब ये रेडी हो जाएगा kitchen तो मैं अपलोड करूंगा इन फॉर्म ऑफ शॉर्ट, आप जरूर देखिएगा। एंड आई होप अब आपको समझ में आ गया है कि kitchen Top को कैसे फिक्स किया जाता है, फिनिशिंग कैसे दी जाती है एंड किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी एंड अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं अपने क्वेरी को, मैं जरूर रिप्लाई बैक करूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड ऐसे ही चैनल को सपोर्ट करते रहिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए थॉट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।